इस वक्त मेरे सहयोगी न्यूज रूम से नमित जुड़ चुके हैं इसी खबर पर आगे की जानकारी के लिए। नमित, सबसे पहले मैं हिमाचल चुनाव को लेकर आपसे बात करूंगी। हिमाचल में हिमाचल विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, लेकिन जिस तरह से त्रिकोणीय मुकाबला है, कांग्रेस पर दबाव ये है कि एक बार फिर से सत्ता पर आना है, बीजेपी का ये है कि परिवर्तन ट्रेंड करना है और जो रिकॉर्ड है पुराने हिमाचल प्रदेश में उस रिकॉर्ड को तोड़ना है। लेकिन आम आदमी पार्टी अब इस बार आ चुकी है, कितना टफ फाइट है इन तीनों ही पार्टियों के लिए?
देखिए, बिल्कुल आज चुनावों की तारीखों का ऐलान हो गया और 12 नवंबर को हिमाचल प्रदेश के अंदर जो अड़सठ सीटें हैं वहां पर वोटिंग होने वाली है। हालांकि हिमाचल प्रदेश की खासतौर पर बात करें तो वहां पर एक बार कांग्रेस और एक बार बीजेपी का चलन चलता आ रहा है, लेकिन इस बार आम आदमी पार्टी भी चुनावी मैदान में है।
हम्म।
हालांकि जब पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी ने सरकार बनाई थी तो उसके बाद लगातार मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की बात करें या फिर पंजाब के सीएम भगवंत मान की बात करें, उन्होंने कई रोड शो हिमाचल प्रदेश के अंदर किए थे। उस वक्त ये उम्मीद जताई जा रही थी कि आम आदमी पार्टी भी वहां पर टक्कर देगी दोनों पार्टियों को, लेकिन फिलहाल पिछले दो महीने की बात करें तो काफी फेरबदल आम आदमी पार्टी ने हिमाचल के अंदर किए हैं, क्योंकि पूरी संगठन की जो टीम थी उसको पूरी तरीके से बदल दिया है। हालांकि अब नई टीम जो है वो आम आदमी पार्टी ने हिमाचल प्रदेश के अंदर तैयार की है, लेकिन उम्मीद जताई जा रही है कि आम आदमी पार्टी इतना अच्छा प्रदर्शन शायद हिमाचल में ना कर पाए जितना गुजरात में करेगी, क्योंकि आज भी आम आदमी पार्टी के जो मैक्सिमम लीडर थे उनको इंतजार था कि गुजरात की चुनावों की तारीखों का ऐलान भी शायद आज हो जाएगा, लेकिन आज केवल हिमाचल प्रदेश के के अंदर जो चुनाव है वहां पर तारीखों का ऐलान हुआ।
हम्म हम्म।
हालांकि अगर दो हज़ार सत्रह की बात करें तो बीजेपी ने वहां पर चवालीस सीटें जीती थी, लेकिन इस बार कांग्रेस चाहेगी कि वापसी करे। लेकिन पिछले अगर हम फरवरी की बात करें तो जिन राज्यों के अंदर चुनाव हुए थे वहां पर कांग्रेस का प्रदर्शन इतना अच्छा नहीं रहा था, तो ऐसे में कांग्रेस को भी हिमाचल प्रदेश के अंदर वापसी करना बेहद मुश्किल होगा, क्योंकि जमीनी राज्यों में और पहाड़ी राज्यों में चुनावी मुद्दे जो हैं वो काफी डिफरेंट रहते हैं।
हम्म।
हिमाचल प्रदेश की खासतौर पर बात करें तो वहां पर कई रैलियां मैंने कवर की हैं, वहां के जो चुनावी मुद्दे होते हैं वो बेसिक होते हैं कि बेरोजगारी, क्योंकि मैक्सिमम लोग वहां से पहाड़ी राज्यों से जमीनी स्तर पर आते हैं अपने रोजगार को ढूंढने के लिए। मैक्सिमम तकरीबन चालीस से पचास फीसदी जो वहां पर चुनावी मुद्दे होते हैं वो बेरोजगारी का मुद्दा होता है। जमीनी स्तर की बात करें, जो जमीनी राज्य होते हैं वहां पर सड़क, बिजली, पानी, इन चीजों के मुद्दे सामने निकल कर आते हैं, लेकिन पहाड़ी राज्यों पर इतना रोजगार नहीं रहता है, तो वहां पर बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा रहता है। आम आदमी पार्टी लगातार कई राज्यों के अंदर जो चुनावी में, चुनाव में उतरी है वहां पर अपनी गारंटी को लेकर सबसे फेमस हुई है। पंजाब के अंदर उन्होंने तमाम गारंटियां दी, उस पर अपनी सरकार बनाई। हिमाचल प्रदेश के अंदर भी आम आदमी पार्टी ने तकरीबन चार से पांच गारंटी जो है हिमाचल के लोगों को अब तक दे चुकी है। तो ऐसे में आम आदमी पार्टी कोशिश करेगी कि मैक्सिमम सीटें वहां पर लाई जाए, जिसको लेकर कल भी आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में एक बैठक बुलाई है।
ठीक है,
जितने भी जो वहां पर चुनाव के प्रभारी हैं उनको बुलाया गया है, इसके अलावा जो स्टार प्रचारक है हिमाचल प्रदेश के उनको बुलाया गया और आगे की रणनीति बनाई जाएगी।
हाँ बिल्कुल। और ऐसे में अगर बात हम गुजरात विधानसभा चुनाव की कर लेते हैं, भले आज तारीखों का ऐलान नहीं हुआ, लेकिन पीएम आवास पर बैठक बुलाई गई है और जाहिर तौर पर इस बैठक में एक अलग ही रणनीति तैयार की जाएगी, क्योंकि यहां पर भी वही है, त्रिकोणीय मुकाबला जबरदस्त तरीके से देखने को मिल रहा है। लेकिन अब देखना यह है कि आम आदमी पार्टी किस तरह से चुनावी जो कैंपेनिंग करेगी उसका असर कैसे होता है और बीजेपी के लिए ये अब रास्ता और कितना कठिन होगा, ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि अब लगातार बीजेपी जो है उसके खाते में सीट कम आ रही है, हालांकि वो विजय हासिल जरूर कर रही है। बहुत शुक्रिया फिलहाल इस जानकारी के लिए।